हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, ssc cgl exam 2023 continue आपके एग्जाम चल रहे हैं। आज आपके 20 जुलाई का सेकंड शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो चुके हैं। तो 20 जुलाई second shift exam analysis अपने इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो 20 जुलाई सेकंड शिफ्ट में जितनी भी आपकी जीके, जीएस और करंट अफेयर से रिलेटेड सेकंड शिफ्ट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे, उन सभी क्वेश्चनों का बिल्कुल हंड्रेड सही व सटीक उत्तर के साथ एग्जाम एनालिसिस आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आज जिन भी दोस्तों का सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था वो सभी साथी इस पूरे वीडियो को ध्यान से एंड तक वॉच जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो 20 जुलाई सेकंड शिफ्ट में पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, पूना पैक्ट पर गांधी जी के साथ किसने हस्ताक्षर किया था? तो पूना पैक्ट पर गांधी जी के साथ जो हस्ताक्षर किए गए थे वो डॉक्टर अंबेडकर ने किए थे। तो डॉक्टर अंबेडकर इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? देखिए दोस्तों, जो कैबिनेट मिशन है ये भारत आया था मार्च 1946 में। तो 1946 इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया सेकंड शिफ्ट में कि किस मुगल शासक के दरबार में फारसी में सबसे ज़्यादा पुस्तक लिखा गया? तो फारसी में जो सबसे ज़्यादा पुस्तक लिखा गया था ये लिखा गया था मुगल शासक अकबर के दरबार में। तो अकबर इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि 2022 के अनुसार कुल राष्ट्रीय जल मार्ग कितने हैं? तो 2022 के अनुसार जो टोटल आपके राष्ट्रीय जलमार्ग हैं उनकी संख्या है 111, यानी कि 111 है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि भारत की 23वीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बन गई है? तो भारत की 23वीं महिला ग्रैंड मास्टर बन गई है प्रियंका नुटकी। तो प्रियंका नुटकी इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रथम लोकसभा का प्रथम सत्र कब प्रारंभ हुआ था? तो प्रथम लोकसभा का जो प्रथम सत्र है ये 13 मई उन्नीस सौ बावन को प्रारंभ हुआ था। तो 13 मई उन्नीस सौ बावन इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया खेलो इंडिया विंटर गेम्स का पहला संस्करण कब आयोजित किया गया? तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स का पहला संस्करण साल 2020 में आयोजित किया गया था। तो 2020 इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कंबाला बफेलो रेसिंग किस राज्य से संबंधित है? कंबाला बफेलो रेसिंग ये जो संबंधित है वो कर्नाटक राज्य से संबंधित है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया रिकी केज उनकी एल्बम डिवाइन टाइड्स के लिए किस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो इन्हें डिवाइन टाइड्स के लिए ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो ग्रैमी अवार्ड इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया भांगड़ा और जो गिद्दा नृत्य है वो निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? भांगड़ा और जो गिद्दा नृत्य है वो भारत के पंजाब राज्य के प्रमुख लोकप्रिय लोक नृत्य है। तो पंजाब आपका राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया फुटबॉल मैच की अवधि कितनी होती है नियमित समय में? तो ये 90 मिनट की होती है 45 मिनट्स के क्या इसमें दो हाफ रहते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किस शासक ने करवाया था? सुदर्शन झील का जो पुनरुद्धार है ये रुद्रदामन ने करवाया था। ठीक है दोस्तों, सुदर्शन झील गिरनार नामक पहाड़ी के मध्य सौराष्ट्र में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, आवर्त सारणी में सीबोरियम का एटॉमिक नंबर कितना है? तो ये है 271, ठीक है, और इसे एस जी से क्या है डिनोट किया जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, कृषि आर्थिक गतिविधि के किस क्षेत्र में आता है? तो कृषि आर्थिक गतिविधि के प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, बंगाल की खाड़ी और अरब की खाड़ी के मानसून कहाँ मिलते हैं? अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में मानसून की शाखाएं गंगा के मैदानी इलाकों के उत्तर पश्चिमी भाग में क्या है विलीन हो जाती है। ठीक है दोस्तों, जो कि इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, प्रधानमंत्री पेंशन डोनेट योजना का नाम क्या है? तो केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने 7 मार्च 2022 को प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत दान ए पेंशन यानी कि डोनेट ए पेंशन अभियान की शुरुआत अपने आवास से की और इसे अपने मालिक को दान कर दिया। ठीक है दोस्तों, तो ये रिलेटेड आपके प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना से। अगला क्वेश्चन पूछा गया, मौलिक अधिकारों की शुरुआत सबसे पहले किस देश ने की थी? तो सबसे पहले इसकी शुरुआत इंग्लैंड ने की थी। तो इंग्लैंड आपका राइट आंसर रहेगा। तो सेकंड शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चनों का एग्जाम एनालिसिस कर दिया आपने। वीडियो को यहाँ तक देखा, धन्यवाद। पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।